इंस्टाग्राम पर आप रील्स को ड्राफ्ट कर सकते हो। अगर आपको ड्राफ्ट करना नहीं आता, ये वाली वीडियो देख के आप ड्राफ्ट करना सीख लीजिए। ये वीडियो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। 99% लोगों को ड्राफ्ट करना आता है, इसलिए मैं इस वीडियो में नहीं बता रहा हूँ। जिनको नहीं आता है, ये वीडियो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ड्राफ्ट करना सीख लीजिए और पूरी नॉलेज आपको ड्राफ्ट की उसमें मिल जाएगी। सेकंड, आप रील्स को शेड्यूल भी कर सकते हो। जब आप रील्स को अपलोड करते हो, रील्स को अपलोड करते टाइम आप रील्स को शेड्यूल भी कर सकते हो। 99% लोगों को पता ही है शेड्यूल कैसे होता है। जिन लोगों को नहीं पता, ये वाली वीडियो देख लेना। ये वाली वीडियो भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आपको शेड्यूल करना आ जाएगा रील्स। यहाँ पर देखो, रील्स ड्राफ्ट करना और शेड्यूल करना, रील्स को रील्स अपलोड करते टाइम शेड्यूल करना, दोनों आपको पता है। जिनको नहीं पता, मैंने दोनों प्रॉपर वीडियो बना रखा है, नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके देख लेना, ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, आपको सब कुछ पता चल जाएगा। बट यहाँ पर बात करेंगे जो रील्स आपने ड्राफ्ट कर दिया है, Draft Reels को शेड्यूल कैसे करें। जी हाँ, अब आप Draft Reels को भी शेड्यूल कर सकते हो। अब ये सब कैसे पॉसिबल होगा, मैं आपको लाइव करके दिखाऊंगा। सिंपली गाइस, आपको अपनी प्रोफाइल पे आना है और जो भी रील्स आपने ड्राफ्ट कर रखा है, आपकी ड्राफ्ट रील आपको यहाँ पर नजर आ जाएगा। सिंपली आपको Draft Reels पे क्लिक कर देना है और जैसे ही आप Draft Reels पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको पता चल गया होगा शेड्यूल न्यू, मतलब इसमें एक न्यू फीचर ऐड कर दिया गया है कि अब आप Draft Reels को भी शेड्यूल कर सकते हो। मीन्स अगर चाहो तो इसको आप डायरेक्टली यहाँ से भी अपलोड कर सकते हो। अपलोड करना बहुत ही आसान है, बट Draft Reels को अपलोड करना देखो इस तरीके से, यहाँ से आपको जो भी हैशटैग वगैरह जो भी लगाना है सब कुछ लगा के यहाँ से शेयर कर देना, ये अपलोड हो जाएगी। और यहाँ से आप इसको ड्राफ्ट भी कर सकते हो, मोर ऑप्शन में जाके यहाँ से आप ड्राफ्ट this reel इस तरीके से देखो आप कर सकते हो। ठीक है, ये ड्राफ्ट यहाँ पर आप जो भी टाइम सेलेक्ट करोगे उसी टाइम पर, और जो डेट सिलेक्ट करोगे, जो आप यहाँ पर डेट सिलेक्ट करोगे, फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैंने 25 जुलाई डेट सिलेक्ट किया और यहाँ पर मैंने 2 पीएम पर ये मेरी वीडियो अपलोड होना चाहिए, यहाँ पर मैंने डन कर दिया, तो यहाँ पर इस पर ये शेड्यूल लग गया है। इस तरीके से आप Draft Reels को शेड्यूल कर सकते हो। और अब आप यहाँ से देखो शेड्यूल पे क्लिक करोगे, ये शेड्यूल हो जाएगी। सेकंड तरीका है, यहाँ पर मैंने 2 से 3 रील्स अपलोड कर रखा है, इसमें से मैं कोई भी शेड्यूल करना चाहूँ तो सिंपली यहाँ पर जो 3 डॉट आ रहा है इस पर आपको क्लिक करना है और आपको शेड्यूल पे क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप शेड्यूल पे क्लिक करते हो, यहाँ पर आपको टाइम सेलेक्ट करना होगा सबसे पहले, तो आपको किस टाइम अपलोड करना है। फॉर एग्जाम्पल मैं इसको फोर पी एम पे करूँगा, तो यहाँ पर मैं इसको इस तरीके से जीरो कर दूंगा और डेट सेलेक्ट करना है 21 जुलाई आज की है। आप जो यहाँ पर सिलेक्ट करोगे, जो भी करोगे उसी डेट में उसी टाइम पर आपकी ये ऑटोमेटिक शेड्यूल, यहाँ पर देखो ये शेड्यूल पे लग गया है।
शेड्यूल हो गया है, उसी टाइम पर आपकी जो ये रील्स है ऑटोमेटिक आपके इंस्टाग्राम अकाउंट पर अपलोड हो जाएगा। ये दो तरीके थे शेड्यूल के जो मैंने आपको सिखाए। जैसे ये शेड्यूल हो जाता है तो लिखा हुआ भी नीचे आ गया था कि इस तरीके से आपकी ये शेड्यूल हो गया है, जौन सा डेट और टाइम आपने सेलेक्ट किया है उस टाइम पर, उस डेट पर आपकी जो ये रील्स है ड्राफ्ट से शेड्यूल हो गया है और शेड्यूल ऑटोमेटिक अपलोड हो जाएगी। आपका चाहे इंटरनेट ऑफ हो ऑन हो, इससे फर्क नहीं पड़ता, ये अपलोड हो जाएगा। चलिए अब हम चेक करते हैं शेड्यूल सेक्शन में जाके। आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, देन यहाँ पर जैसे ही आप शेड्यूल कंटेंट आपको लिखा रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको जो आपकी शेड्यूल रील्स है वो देखने को मिलेगी। अब अगर इसमें आप चेंजिंग करना चाहते हो, यहाँ पर आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है। अगर आप यहाँ पर इसमें शेड्यूल को चेंज करना चाहते हो, आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, एडिट पोस्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पर इसमें आपको जो भी एडिटिंग करना है वो सब कर सकते हो। इसके अलावा आप इसका टाइम डेट वगैरह आपसे रॉन्ग हो गया है वो चेंज करना चाहते हो वो भी कर सकते हो। मैं आपको करके दिखाता हूँ लाइव आप लोगों के सामने। सिंपली मैं शेड्यूल कंटेंट में आया हूँ और थ्री डॉट पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पर हो नहीं रहा है, अगेन करता हूँ। यहाँ पर रीशेड्यूल पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आप टाइम को, डेट को, ये टाइम हो गया, टाइम चेंज कर सकते हो और इधर से आप डेट चेंज कर सकते हो, डन कर सकते हो। और अगर आप चाहते हो कि यार मैं इसको शेड्यूल से हटाना चाहता हूँ, मैं इसको अपलोड करना नहीं चाहता, तो आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। इस तरीके से आप डिलीट भी कर सकते हो। आई होप आपके समझ में आ गया होगा Draft Reels को शेड्यूल कैसे करना है और बाद में डेट वगैरह चेंज कैसे करना है, सब कुछ मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। इस तरीके से आप Draft Reels Schedule कर सकते हो। तो वीडियो को यहीं पर एंड कर देते हैं। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना ऐसी और वीडियो देखने के लिए।